Hello, welcome to the editorial course. Twentieth May 2021 के editorial का एनालिसिस हम लोग करेंगे grammar, new vocabulary और सेंटेंस स्ट्रक्चर के बेसिस पे। आज के editorial का टाइटल है फ्लैशिंग लाइट्स, लाइट चमकाना। क्यों लाइट चमका रहे भाई? तो एक तरह से हिंट कर रहे हैं, रास्ता दिखा रहे हैं या खतरे से आगाह कर रहे हैं, ऐसा कुछ कह सकते हैं। ठीक है, इस किस मुद्दे पर है? Sliding economy and cash transfer के मुद्दे पे। <laughs> बोलिए आप हंसे क्यों सर? सिंपल सा बात है, अभी दो दिन पहले editorial में हमने कहा था कि अगर सीधे सीधे सरकार पैसा सबके ट्रांसफ़र कर दे अकाउंट में और सबके अनाज पानी सब पहुंचा दे घर पे, छः महीने का लॉकडाउन लगा दे और उसके बाद सारी व्यवस्था करके फिर से एकदम फुल फ्लेज्ड खोल दे, ठीक है। सारी व्यवस्था मतलब क्या चीज़ का सारी व्यवस्था? ऑक्सीजन का, बेड का, वेंटिलेटर का, हॉस्पिटल का, डॉक्टर का, ताकि इन्फेक्शन बढ़े तो उसका इलाज किया जा सके, वैक्सीन का, सब कुछ का। और आज editorial में वही बात एडिटर साहब भी बोल रहे हैं कि कैश ट्रांसफ़र कीजिए स्लाइडिंग इकोनॉमी से लड़ने के लिए। टैगलाइन क्या है ज़रा देखिएगा, as inflation threatens economy's consumptive capacity. जैसा कि इन्फ्लेशन जो है, इन्फ्लेशन मतलब महंगाई, मुद्रास्फीति है ना, थ्रेटन कर रहा है, खतरा पैदा कर रहा है इकोनॉमी के लिए, इकोनॉमी के कंजी कंजम्पटिव कैपेसिटी के लिए, क्षमता के लिए। कंजम्पटिव कैपेसिटी क्या होता है? कंज्यूम करने की कैपेसिटी। किसी भी देश की जनता जितना सर्विसेज और प्रोडक्ट्स कंज्यूम करती है उस देश का या उस इकोनॉमी का वही कंजम्पटिव एक कैपेसिटी होता है। ठीक है, तो जाहिर सी बात है यदि इन्फ्लेशन होगा, कीमतें बढ़ेंगी, मुद्रास्फीति होगी, महंगाई बढ़ेगी, तो उस दे उस देश की जनता के कंजम्पटिव कैपेसिटी पर नेगेटिव असर पड़ेगा, खास करके इस पीरियड ऑफ टाइम में जब जहाँ पर आमदनी एकदम रुकी हुई है, आमदनी कम नहीं, आमदनी रुकी हुई है तब। तो आगे बोल रहे हैं cash transfer can boost demand, मतलब सीधे सीधे पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाए जनता के अकाउंट में तो डिमांड बढ़ सकता है। जाहिर सी बात है पैसा आ जाएगा तो लोग खरीदेंगे ही खरीदेंगे, तो डिमांड जो है बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगा तो मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगा, मैन्युफैक्चरिंग यानी प्रोडक्शन बढ़ेगा तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। बाकी तो बोलने का ज़रूरत नहीं, आप लोग समझ सकते हैं। चलिए आर्टिकल का शुरुआत करते हैं। RBI's latest monthly bulletin, RBI का एकदम latest monthly bulletin has just confirmed, अभी तुरंत कंफर्म किया है। क्या कंफर्म किया है भाई? What many economists and anecdotal evidences have been pointing to, उस बात को कंफर्म किया है जो बात बहुत सारे अर्थशास्त्री और एनेक्डोटल एविडेंस में इशारा किया जाता रहा है। एनेक्डोटल एविडेंस क्या होता है? यदि कोई एविडेंस एनेक्डोटल है तो वो ऑफिशियल और फॉर्मल नहीं है, वो इनफॉर्मल है, ठीक है। वो साइंटिफिक कैलकुलेशन या साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड नहीं है, लेकिन देखने से मोटा मोटी तौर पे वो एविडेंस नज़र आ रहा है। तो जो हालात दिख रहे थे वही एनेक्डोटल एविडेंस थे और बहुत सारे इकोनॉमिस्ट ने हिंट भी किया था, ठीक है। उस बात को आरबीआई का जो लेटेस्ट मंथली बुलेटिन आया है तो उसने भी इस बात को कंफर्म कर दिया। और बात क्या है? तो बात है sharp backslide in economic momentum. बहुत तीव्र, शार्प यदि कोई चीज़ है तो बहुत तेज, अब बैकस्लाइड है मतलब पीछे की ओर लुढ़-, लुढ़कान हो रहा है, पीछे की ओर लुढ़कान हो रहा है इकोनॉमिक मोमेंटम में, तो जाहिर सी बात है पीछे की ओर इकोनॉमिक मोमेंटम जा रहा है तो इसका मतलब अर्थव्यवस्था गिरती हुई अर्थव्यवस्था हो रही है, मतलब उसमें कमी आ रही है। आगे बढ़िए। इन एन आर्टिकल, एक आर्टिकल में, आर्टिकल किस चीज़ पर था? On the state of the economy, ठीक है, अर्थव्यवस्था के हालात पर आर्टिकल था। उस आर्टिकल में RBI officials including deputy governor Michael Debabrata, Debabrata Patra have flagged, उसमें बहुत सारे आरबीआई ऑफिशियल्स और साथ ही साथ deputy governor Michael Debabrata Patra ने फ्लैग किया है, मतलब इंडिकेट किया है, मतलब इशारा किया है किस चीज़ के बारे में? डिमांड शॉक के बारे में। डिमांड शॉक मतलब मांग में लगने वाला झटका, वो बाल सिर के मांग नहीं, जो डिमांड होता है जनता का मांग होता है ना, डिमांड क्या कि सर बाजार में कितना चीज़ का कंजम्पशन हो रहा है, कितनी वस्तुएँ बिक रही है, कौन सा सर्विसेज परचेज किया ज-, लोग कंज्यूम कर रहे हैं, उस पर शॉक, डिमांड शॉक। आइए डिमांड शॉक इन्फ्लिक्ट किया गया। इन्फ्लिक्ट करने का मतलब क्या होता है? इन्फ्लिक्ट करने का मतलब कोई बुरा चीज़ करना, जैसे इन्फ्लिक्ट पेन ऑन समबडी, किसी को दर्द देना, इन्फ्लिक्ट, पनिशमेंट ऑन समबडी, किसी को सजा देना, ठीक है। तो ये जो डिमांड शॉक है इन्फ्लिक्ट किया गया है फेरोसियस सेकेंड वेव के द्वारा कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के, ठीक है, यानी कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का जो फेरोसियस सेकेंड वेव आया, सेकेंड वेव तो आप समझ ही गए होंगे, फेरोसियस क्यों यूज़ किया गया? फेरोशियस का मतलब होता है बहुत खूंखार। खूंखार क्यों? क्योंकि हजारों लोगों की जान ले रहा, लाखों लोगों को इन्फ्लेक्ट, इन्फेक्ट किया है, तो इसके द्वारा इन्फ्लिक्ट किया गया, इसके द्वारा पैदा किया गया क्या? डिमांड शॉक। इसके बारे में एक आर्टिकल में state of the state of the economy नाम है उस आर्टिकल का, उसमें आरबीआई के बहुत सारे ऑफिशियल्स हैं और डिप्टी गवर्नर हैं आरबीआई के, उन्होंने ये इशारा दिया है कि भैया जो डिमांड शॉक होने वाला है इसके कारण, कोविड नाइन्टीन के सेकेंड वेव के कारण।
ठीक है। स्पेसिफिकली, खास तौर से, दे हैव साइटेड, उन लोगों ने ये उल्लेख किया है। क्या उल्लेख किया है भाई? The loss of mobility, mobility का लॉस होगा। मोबिलिटी क्या होता है? तो मोबिलिटी होता है एक जगह से दूसरी जगह जा पाना, वो चाहे आदमी का है, चाहे मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का, चाहे कैश का, लिक्विड कैश का। तो मोबिलिटी का लॉस हो जाएगा। जाहिर सी बात है कि जब लॉकडाउन लगा हुआ है, घर से निकल नहीं सकते हैं और ट्रांसपोर्टेशन चल नहीं रहा है, तो मोबिलिटी का लॉस होगा। मोबिलिटी का लॉस होगा तो जाहिर सी बात है लिक्विडिटी का भी लॉस होगा। लिक्विडिटी समझते हैं, बाजार में कई कैश पैसा की उपस्थिति कम हो जाएगी। इम्पैक्ट ऑन डिस्क्रेशनरी स्पेंडिंग, ठीक है, अंधाधुंध खर्चे पर असर पड़ेगा। डिस्क्रेशनरी जो था उस वर्ड को सीखिए, डिस्क्रेशनरी क्या होता है। डिस्क्रेशनरी स्पेंडिंग, डिस्क्रेशनरी स्पेंडिंग वो खर्च होता है जिस खर्च में बंधु आदमी जरूरी नहीं है करना, लेकिन पैसा है तो आदमी कर लेता है। अब जैसे एगो जूता लेना है तो भाई चलो पैसा है तो ले लेते हैं, नहीं पैसा अच्छा रह दो, पुरनके से काम चलाते हैं। लेकिन अगर वो लिया जाता, वो कंपलसरी नहीं था, ऑप्शनल था वो खर्च, लेकिन पैसा रहता, वो पैसा खर्च होता तो बाहर इकोनॉमी में वो पैसा दौड़ता। तो एक जोड़ा जूता हम अपने पर बात किए या किसी इंडिविजुअल पर बात किए, लेकिन ये बात समझिए, सिर्फ एग्जाम्पल था, इसको रियलिटी से कहीं से कनेक्ट ना करेंगे। मतलब हम अपने ऊपर एग्जाम्पल दें किसी के ऊपर भी तो एग्जाम्पल एग्जाम्पल सिर्फ होगा बातों को समझाने के लिए, बात समझिएगा जरा। तो डिस्क्रेशनरी स्पेंडिंग पर इम्पैक्ट पड़ता है, इंक्रीज इन अनएम्प्लॉयमेंट होता है, और ये सबको कहा जा रहा है as clear signs that the demand is in the doldrums. और ये सब जो है क्लियर साइन है, एकदम स्पष्ट निशानी है कि demand is in the doldrums. If something is in the doldrums तो अधर में लटका हुआ है, ठीक है, और डोलड्रम्स है तो इसकी स्थिति अच्छी नहीं है, लटकल है, ठीक है। आगे बढ़े तो इन द डोलड्रम्स मतलब दुविधाजनक स्थिति में, क्लियर कट आगे नहीं बढ़ रहा है तो इन द डोलड्रम्स है। Several high frequency indicators for April have captured the reversal in momentum. अप्रैल महीने के लिए बहुत सारे जो हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर्स हैं इकोनॉमी के, जिससे इकोनॉमी का उतार या चढ़ाव पता चलता है, उन सबने कैप्चर किया है रिवर्सल मोमेंटम में, मतलब इकोनॉमिक मोमेंटम में, आर्थिक गतिविधियों के गति में रिवर्सल कैप्चर किया है उन इंडिकेटर्स ने, मतलब कि गतिविधियाँ आगे बढ़ने के बजाय पीछे हट रही हैं, मतलब कम हो रही हैं आर्थिक गतिविधियाँ। होगा नहीं, आप देखिए ना, सबका तो बंदे ना है आमदनी भाई, तो क्या होगा। GST e-way bills, an indicator of the health of domestic trade, ठीक है, देश के अंदर का जो ट्रेड है, डोमेस्टिक ट्रेड मतलब घरेलू व्यवसाय का स्वास्थ्य कैसा है, इसका इंडिकेटर है जीएसटी ई वे बिल्स। जाहिर सी बात है कि यदि डोमेस्टिक लेवल पे लोगों का ट्रेड व्यापार अच्छा चलेगा तो जीएसटी ई वे बिल्स ज़्यादा भराएगा, व्यापारी लोग ज़्यादा जीएसटी भरेंगे। और वो कम आ रहा है तो जाहिर सी बात है एक तरह का इंडिकेटर है कि नहीं है कि भाई डोमेस्टिक ट्रेड का हेल्थ कैसा है। Contracted 17.5% month on month on month, हर महीने seventy point seventeen point five percent जो है घटा, घट गया। जीएसटी ई वे बिल से इंडिकेशन मिल गया। While automobile fuel consumption, commercial vehicle sales and domestic air passenger traffic all shrank from the preceding month. ठीक है, मंथ ऑन मंथ का मतलब पिछले महीने के हिसाब से, तो महीना दर महीना घटा 17.5%। और उसके साथ साथ और क्या क्या चीज़ में श्रैंक किया, श्रैंक जो है वी टू है श्रिंक का, श्रिंक माने सिकुड़ना, तो कोई चीज़ सिकुड़ रहा है तो कम ना होते जा रहा है। तो ऑटोमोबाइल फ्यूल कंजम्पशन मतलब कार, बाइक, ये सब का तेल का कंजम्पशन, कॉमर्शियल व्हीकल का सेल्स, कॉमर्शियल व्हीकल्स क्या होता है, माल ढोने वाली गाड़ी, जैसे छोटा ट्रक से लेके बड़ा ट्रक तक, ट्रैक्टर है ना, पब्लिक बस, ये सब व्हीकल्स का सेल कम हो गया। डोमेस्टिक एयर पैसेंजर ट्रैफिक मतलब जो देश में एक राज्य से दूसरे राज्य, एक शहर से दूसरे शहर चलने वाला हवाई जहाज है, उसमें ट्रैफिक में कमी आई पिछले महीने से सब में। तो ये सब इंडिकेटर है भैया कि आदमी का इकोनॉमिक गतिविधि जो है मोमेंटम कम हो रहा है। ठीक है, and the previously relatively unscathed rural economy, और जो पहले से तुलनात्मक रूप से अनडैमेज्ड, अनस्कैथड का मतलब अनडैमेज्ड, अनहर्ट, अनअफेक्टेड जो रूरल इकोनॉमी था, टू उसने भी saw demand begin to dry up. उस इकोनॉमी में, रूरल इकोनॉमी ने भी देखा कि डिमांड जो है शुरू हो चुका है ड्राई अप करना। ड्राई अप एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है सूख जाना, नदी का, तालाब का सूख जाना। वो मत गर्मी के दिन में नदियाँ, rivers and ponds dry up, सूख जाते हैं, सूख जाते हैं मतलब उनका पानी कम हो जाता है। तो उसी तरह डिमांड ड्राई अप हो गया तो डिमांड सूख गया, यानी डिमांड कम हो गया। कहाँ? रूरल इकोनॉमी में, जो कि प्रीवियसली, प्रीवियसली मतलब पहले वाले साल में रिलेटिवली अपेक्षाकृत कम हुआ था, लेकिन अपेक्षाकृत अनस्कैदर्ड था, मतलब उतना डैमेज नहीं हुआ था रूरल इकोनॉमी पिछला साल, इस साल तो वो भी डैमेज हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्यों? एज, क्योंकि new infections spread wider and deeper into the countryside. ये जो नया इन्फेक्शन है कंट्री साइड में भी, ग्रामीण इलाकों में भी बहुत वाइडर और डीपर स्प्रेड होते जा रहा है, बहुत अंदर अंदर तक गांव देहातों में ये इन्फेक्शन फैल रहा है।
ठीक है, भयानक। A trend reflected in a 33.5% contraction in the dispatches of two-wheelers and a palpable weakening in demand for tractors. कहा जा रहा है कि एक ट्रेंड देखा गया कि 33.5% कॉन्ट्रैक्शन आया। कॉन्ट्रैक्शन मतलब सिकुड़ाहट, कमी टू व्हीलर्स के डिस्पैच में, मतलब कंपनियों से टू व्हीलर्स कम निकल रहे हैं, 33% कम निकल रहे हैं। और पाल्पेबिंग, पाल्पेबल वीकनिंग देखा गया, मतलब तात्कालिक रूप से एकदम स्पष्ट महसूस होने वाला, कोई चीज़ पाल पाल्पेबल है तो उसको एकदम इतना क्लियर है कि उसको आप देख सकते हैं, तो कमी देखा गया ट्रैक्टर्स के भी डिमांड में। मतलब ट्रैक्टर्स है, टू व्हीलर्स है, ये सब माना जाता है कि रूरल एरिया में ये सब चीज़ ज़्यादा खरीदा जाता है। रूरल एरिया के लोग शहरों से आने जाने के लिए, अपना खेती के काम के लिए, अपने खेती वाले प्रोडक्ट प्रोड्यूस को बाज़ार में लाने के लिए इन सब व्हीकल्स का उपयोग करते हैं और उनको इकोनॉमिक स्थिति अच्छी रहती है। यदि उनका उपज अच्छा हो रहा है, उनका खेती का काम अच्छा हो रहा है और उनका व्यवसाय खेती पर आधारित जो कुछ भी है या फिर हस्बेंड्री पर आधारित, हस्बेंड्री माने पशुपालन पर आधारित जो कुछ भी व्यवसाय है वो सही अर्थव्यवस्था में चल रहा है, तो वो लोग खरीदेंगे ये सब अपने व्यवसाय को और बूस्ट करने के लिए, तो उस सब में भी कमी देखा गया। सोच लीजिए अब क्या होने वाला है भैया। ठीक है, आगे देखिए, ऑल्सो अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी भी, which hit a 4 month high, जो 4 महीना का सबसे हाई डेटा को टच कर दिया बेरोजगारी, 8% इन अप्रैल। और बेरोजगारी का दर अप्रैल में क्या था? 8%, पिछले 4 महीना में सबसे ज़्यादा था। As per a survey by the centre, ये किसके अनुसार? केंद्र सरकार के द्वारा करवाए गए एक सर्वे के अनुसार। केंद्र सरकार ने क्यों करवाया था survey? For monitoring Indian economy, Bharat के इकोनॉमी पर मॉनिटर करने के लिए, उस पर नज़र रखने के लिए। Was at 9.5% on May 18, जो ये था अनएम्प्लॉयमेंट था अप्रैल में 8% और 18 मई को 9.5% हो गया सर्वे के अनुसार। On a 30 day moving average, 30 day के एक औसत, 30 दिन के औसत के हिसाब से निकाला गया। तो क्रूशियली, क्रूशियली मतलब इट इज क्रूशल, ये महत्वपूर्ण है कि rural employment captured by the moving average has risen to 8.6%। जो रूरल अनएम्प्लॉयमेंट है, ग्रामीण क्षेत्र में बेरोजगारी है, मूविंग एवरेज के द्वारा देखा गया तो ये 8.6% राइज कर गया, बढ़ गया, यानी मतलब पिछले 30 दिनों के तुलना में इस 30 दिनों में 8.6% ज़्यादा नहीं, राइजन टू 8.6% बढ़ के 8.6% हो गया बेरोजगारी। And this at a time when the pandemic's grip and higher spending on health are likely to be pushing up precarity among households in the hinterland. खास करके उस समय ठीक है, बेरोजगारी उस समय आठ परसेंट बढ़ करके आठ दशमलव छः परसेंट हो गया जब पेंडेमिक के इस ग्रिप के कारण, पेंडेमिक के इस पकड़ के कारण हेल्थ पर हायर स्पेंडिंग के संभावना बढ़ने की खर्च संभावना है कि हेल्थ पर जो खर्चा होगा उसके बढ़ने की संभावना है। वो क्या चीज़ को बढ़ा देगा? बढ़ के प्रिकैरिटी को बढ़ा देगा। प्रिकैरिटी मतलब खतरा, ठीक है, उन परिवारों में जो हिंद हिंटर हिंटरलैंड में रह रहे हैं। हिंटरलैंड का मतलब दूर दराज के क्षेत्र, इन द हिंटरलैंड मतलब इन द रिमोट एरियाज। तो दूर दराज के क्षेत्रों में रहने वाले परिवारों में खतरा बढ़ा देगा। क्या चीज़ खतरा बढ़ा देगा? ये जो बेरोजगारी बढ़ रहा है ना, ये चीज़ खतरा बढ़ा देगा। क्यों? क्योंकि बेरोजगारी बढ़ रहा है और साथ ही साथ पेंडेमिक बढ़ने के कारण उनके हेल्थ केयर पर खर्च भी बढ़ रहा है। अब बेरोजगारी रहेगा तो हेल्थ केयर पे खर्च नहीं होगा तो लोग मरेंगे, तो इसीलिए कहा खतरा बढ़ा देगा। आगे देखिए, लुकिंग अहेड, अगर आगे देखें तो the critical risk to the economy, risk to something, कोई चीज़ पर खतरा, तो इकोनॉमी पर जो क्रिटिकल रिस्क है, बड़ा खतरा है, even as it tries to recover from the last fiscal year's crippling contraction is posed by the speed at which the virus continues to spread in the country. देखिए साफ-साफ एकदम लिख रहा है कि जो इकोनॉमी है उस पर खतरा, क्रिटिकल, क्रिटिकल खतरा। हालांकि जब ये इकोनॉमी कोशिश कर रहा है रिकवर करने का पिछला स-, पिछला वित्तीय वर्ष के क्रिपलिंग कॉन्ट्रैक्शन से, पिछला वित्तीय वर्ष का क्रिपलिंग कॉन्ट्रैक्शन का मतलब क्या भाई साहब, 2020 में संपूर्ण लॉकडाउन था, था ना, पूरा इकोनॉमिक गतिविधि पूरी तरह से बंद था, तो उस पर जो है वहाँ से रिवाइव करने का कोशिश 2021 में इकोनॉमी कर रहा था। हर आदमी अपने अपने लेवल से पूरा संघर्ष कर रहा था 2021 में कि कैसे करके इस स्थिति से बाहर निकल जाते हैं। और उस प्रयास पर खतरा लग गया। खतरा लग गया किसके द्वारा? जिस स्पीड से वायरस फैल रहा है कंट्री में, उस स्पीड वायरस के उस संक्रमण के द्वारा खतरा पैदा हो गया। ठीक है, With the pace of vaccination having slowed nationwide, more so in rural and semi-rural areas, the agriculture sector is likely to face challenges. कहता with the, with the pace of vaccination having slowed nationwide, चूंकि पूरे देश में, नेशन वाइड मतलब पूरे देश में वैक्सीनेशन का स्पीड स्लो हो चुका है, जिसके कारण खास करके रूरल और सेमी रूरल एरियाज में और भी ज़्यादा ऐसा हुआ है। ठीक है, इसके कारण एग्रीकल्चर सेक्टर के संभावना है कि वो ज़्यादा चैलेंजेस को उसको फेस करना पड़ सकता है आने वाले महीनों में। कब? आने वाले महीनों में, जब sowing for the kharif will need to be done, जब खरीफ फसल का बुआई करने का ज़रूरत होगा, उस समय चुनौतियां बढ़ जाएंगी।
ठीक है, क्यों बढ़ जाएंगी? क्योंकि जितना तेज़ी से वायरस अपना पैर पसार रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर इन्फेक्टेड होने लगे, नेशन वाइड लॉकडाउन लगा दिया गया, स्ट्रिक्ट कंप्लीट लॉकडाउन, कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा दस बजे ग्यारह बजे, करना पड़ सकता है सरकार को। अपना मन से सरकार अभी नकारने की कोशिश करे, डिनाइल मोड में है, बोल रहा है सब कुछ लेकिन अंदर से एक्शन डिनाइल मोड वाला है, कुछ ऐसा काम किया नहीं जा रहा सरकार के द्वारा। तो सोचिए कि यदि स्थिति बिगड़ गया, गांव में पहुंच चुका है, गांव में तो आप समझते हैं हेल्थ केयर का इंफ्रास्ट्रक्चर कितना एकदम बारह बजा हुआ है इंडिया के अंदर, तो वहाँ पे जब लोगों की संख्या मरने लगेगी तो एक तरह से समझिए कि बहुत बड़ा हो सकता है कि कोई जन आंदोलन छिड़ जाए, सरकार को इस सब चीज़ को कंट्रोल करने के लिए कंप्लीट लॉकडाउन लगाना पड़े। और जब कंप्लीट लॉकडाउन लग जाएगा तो खेती का फसल करने लगी मजदूर कहाँ से आएगा, कौन अपने जान पर खेल के आएगा? तो खरीफ फसल की जब रुपाई या बुआई की ज़रूरत पड़ेगी उस समय खतरा बढ़ेगा ना, उस समय मुश्किल बढ़ेगा ना, चुनौतियाँ बढ़ेंगी ना किसानों की। The reports on the infection and death linked to, to the disease from the villages and towns portray a grim picture. जो खबरें आ रही हैं मौतों की, इस बीमारी से रिलेटेड मौतों की, शहरों से और गांवों से, वो एक पोर्ट्रे करती है ग्रिम पिक्चर, मतलब बहुत भयावह तस्वीर प्रस्तुत करती है हम लोग के सामने। ठीक है, and it is hard to see rural demand for anything other than the barest of essentials including food and medicine reviving any time soon. तो ये बड़ा मुश्किल है समझ पाना कि ग्रामीण क्षेत्रों में डिमांड एकदम इस the barest of essential things को छोड़ के, the barest of essential things मतलब एकदम हर हालत में मात्र जिंदा रहने के लिए जितना जरूरी है वो सब कहलाएगा द बेरेस्ट ऑफ एसेंशियल्स या एसेंशियल थिंग्स। उसमें क्या शामिल होगा? भोजन और मेडिसिन शामिल होगा। ये दोनों को छोड़ के कोई भी चीज़ का डिमांड जल्दी फ्यूचर में, नियर फ्यूचर में रिवाइव नहीं होने जा रहा है। कहाँ से रिवाइव होगा? एक तो बेचारा लोग, किसान लोग का स्थिति ऐसे ही खराब रहता है। ठीक है, मानसून जो है समय से आगे पीछे आ रहा, वो अलगे कहर बरपा रहा। अब जो है ये पैंडेमिक, पैंडेमिक गांव में पहुंच गया, गांव में पहुंच गया, लोग पैंडेमिक के डर से जो है अब बहुत सारा इकोनॉमिक गतिविधि अपने आप बंद कर दिए हैं। रहा सहा यदि फैला ज़्यादा तो सरकार बंद करवा देगी। ठीक है, वैसन का में कैसे कोई करेगा खेती जा कर के भाई? तो ये जो जाहिर सी बात है, खेती अगर नहीं करेगा तो आप समझ सकते हैं ना कि फिर वहाँ पर क्या स्थिति और हो जाएगा। पिछला साल जब इकोनॉमी स्लो डाउन हुआ था लॉकडाउन के कारण, तो कृषि सेक्टर ही बचाया था, पशुपालन सेक्टर ही बचाया था देश की अर्थव्यवस्था को। इस बार सरकार इतना दूर तक का क्यों नहीं सोचती, हमको नहीं समझ में आता है कि पिछला बार ही सरकार को सोचना चाहिए था ना कि भैया ये इन्फेक्शन है, पैंडेमिक है, हम इसको क्यों ग्रांटेड लेके चल रहे हैं कि गांव में नहीं जाएगा, गांव में पहुंच गया तो संभाले नहीं संभलेगा। कारण तो क्या है, डेंसली पॉपुलेटेड हम लोग का गांव। और दूसरा भाई साहब ये भी है कि वहाँ हेल्थ केयर का इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं, खराब और कमज़ोर का बात तो छोड़ दो, है नहीं बाबू साहब। आरएमपी जो है ना, रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर, और बहुत सा जिसको आप क्वैक बोलते हैं, झोला छाप, वो सब थोड़ा बहुत माथा दर्द के या बुखार के और खांसी के सर्दी के जने तने से दवाई जुगाड़ करके काम चलाते रहता है। लेकिन कोरोना में कैसे काम चलेगा? ये बतवा सरकार काहे नहीं सोची, काहे नहीं सबका व्यवस्था पहले से किया? अभी भी बोल रहे हैं तो सुनिए नहीं रही है, हैं? तो विस्टा प्रोजेक्ट, हम विस्टा प्रोजेक्ट के विरोध नहीं कर रहे हैं, कोई राजनीतिकरण नहीं है मेरे बात में, लेकिन पता नहीं, एक सामान्य आदमी, हम सामान्य बुद्धि से सोचते हैं कि भैया हम घर के गार्जियन हैं, यदि आमदनी कम होगा तो हम पहले कपड़ा और घर का पेंटिंग नहीं करावेंगे कि कपड़ा ले आते हैं घर का पेंटिंग करवाते हैं। हम पहले कुछ ही करेंगे कि भोजन ला के स्टॉक कर देंगे सबको, किलो पर जितना दिन दिक्कत होगा पहले खाए के ज़्यादा से ज़्यादा व्यवस्था रहना चाहिए ताकि खा लो। और दूसरा को कोशिश करेंगे कि ऐसा थोड़ा सा मेंटेन करें सबको डिसिप्लिन में रख के कि कोई गिरे पड़े नहीं, चोट नहीं लगे, माथा का पार नहीं फूटे, बीमार नहीं पड़े, ताकि पैसा है नहीं तो डॉक्टर पास कैसे लेके जाएंगे। तो ये सब व्यवस्था जब हम एक गार्जियन सिंपल सा होकर के सोच सकते हैं अपने घर में, तो पूरा देश का गार्जियन काहे नहीं सोच रहा, हमको समझ में नहीं आ रहा। मतलब उसको क्या लग रहा है कि सब हमरा औलाद नालायके है देश वाला, सबको छोड़ दो, मरे लगी कटे लगी, ऐसा है। गजब है यार, कितनों सोचो कि नहीं बोलेंगे नहीं बोलेंगे, ये बतिये ऐसा होता है कि बोले पड़ता है। आगे बोलो, है ना। एड टू दिस, इसमें आओ ये भी शामिल कर लो, the rising cost of transport fuels. हाँ जी, जो ट्रांसपोर्ट फ्यूल्स है उसका कॉस्ट बढ़ते जा रहा है। And the sharp increases in commodity prices, और कमोडिटी प्राइसेस जो वस्तुओं की कीमतें हैं वो भी बढ़ती जा। अच्छा, ट्रांसपोर्टेशन का फ्यूल बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है इसका इनडायरेक्ट में असर होता है कि सब चीज़ का मूल्य बढ़ जाता है। आ, ये जो मूल्य वृद्धि है cutting across agriculture और इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल सेगमेंट्स, ये जो है मूल्य वृद्धि पार कर रहा है सब एरिया को, पास कर पार करके घुस रहा है किसमें, कट अक्रॉस करने का मतलब पार करके घुस रहा है एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल्स के सेगमेंट में, मतलब कृषि के संबंधित और उद्योगों से संबंधित रॉ मटेरियल्स के सेगमेंट में भी कीमतें बढ़ती जा रही है। As one sees a worsening of domestic cost conditions as the RBI officials warned. और आप देख सकते हैं कि डोमेस्टिक कॉस्ट कंडीशन वर्सन होते जा रहा, बद से बदतर होते जा रहा है, जैसा कि आरबीआई ऑफिशियल्स ने पहले वार्न किया था। एक्सेलरेटिंग इन्फ्लेशन, तेजी से बढ़ता हुआ मुद्रास्फीति, threatens the economy's overall consumptive capacity. Overall जो कंज्यूम करने का कैपेसिटी है हमारी इकोनॉमी का, उसको थ्रेटन कर रहा है, उसके लिए खतरा पैदा कर रहा है, तो होबे करेगा, इतना तेज़ी से इन्फ्लेशन बढ़ेगा। आज मम्मी बोली कि अभी दस दिन पहले तेल लाई थी, सात दिन पहले सरसों का तेल एक सौ सत्तर रुपये किलो था, और आज एक सौ, सॉरी, दो सौ रुपये किलो आज बताया। एक सौ सत्तर जिस समय लाई थी उसके दस दिन पहले एक सौ चालीस था। तो ऐसे बढ़ेगा कीमत, हम एकदम अपने घर की बात बता रहे हैं भाई साहब, तो एकदम ऐसे कीमत बढ़ेगा तो कैसे होगा?
ज़ाहिर सी बात है, हम हम पता नहीं क्यों हम बोल दिए घर में ऐसी हँसी हँसी में कि ऐसा करो ना कि एक आध महीना सब्जी बनाना छोड़ दो, बिना तेल के आदमी खाएगा। <laughs> ये हम मजाक में बोले, सब मजाक में लिया, लेकिन ऐसा बहुत सा परिवार होगा जो उसका स्थिति आ गया होगा बेचारा का। ऐसे नहीं होना चाहिए यार। And policy makers need to be wary of, be wary of मतलब सतर्क हो जाना। You should be wary of your health, तुम्हें अपने हेल्थ के प्रति सतर्क हो जाना चाहिए, ठीक है। तो जितने भी पॉलिसी मेकर्स हैं उनको सतर्क हो जाने की ज़रूरत है। किस चीज़ के प्रति? रियल डेंजर के प्रति। किस चीज़ का रियल डेंजर? स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन का मतलब होता है आर्थिक मंदी, इकोनॉमिक स्लो डाउन, ठीक है। The shrinking fiscal fiscal space notwithstanding, authorities need to spend more on an expedited nation wide vaccine. देखिए, मानते हैं कि जो है फिस्कल स्पेस श्रिंक कर रहा है, ठीक है, वित्तीय जितना भी एक्टिविटी है वो सब धीरे धीरे कम हो रहा है। इसके बावजूद अथॉरिटीज़ को ज़रूरत है, उनको चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करें। किस पर? Expedited nation wide vaccine roll out पर, कि पूरे देश में बहुत तीव्र गति से वैक्सीन को लॉन्च किया जाए। And must seriously consider direct cash transfer to boost demand. और इस बात पर विचार करना चाहिए अथॉरिटीज़ को कि वो डायरेक्ट कैश ट्रांसफ़र कर दे जनता के अकाउंट में, ताकि जनता के पास पैसा रहे तो डिमांड बढ़ सके बाज़ार में, ठीक है। इसके अलावा अब कोई उपाय नज़र नहीं आता है कि खाना दे दीजिए। हम फिर से बोल रहे हैं एडिटर, पूरा अनाज पहुंचवा दीजिए सबके घर में छः छः महीना का, ठीक है। नहीं संतुलित अनाज पहुंचवाइए, दाल भात तकारी पहुंचवा दीजिए, रोटी तकारी का इंतजाम पहुंचवा दीजिए, गैस और बिजली इतना कर दीजिए, ठीक है। लड़कन बुतरू जो पढ़े लिखे वाला है वो सबको इंटरनेट दिलवा दीजिए कंपनी से बोल के, आपके देश में काम कर रहा है, इतना बड़ा क्राइसिस में काहे नहीं करेगा, एक महीना के पैसा में दो महीना या तीन महीना का इंटरनेट देगा, कॉल बंद करवा दे, इंटरनेट चालू करे ले रखे, ठीक है, ताकि लड़कन ऑनलाइन तो ऑनलाइन पढ़ सके कम से कम। दिमाग खाली दिमाग शैतान के घर, वो समझना होगा, बाल बुतरू जो है खाली दिमाग रहेगा। ये सब करना होगा, कैश ट्रांसफ़र करना होगा ताकि जो है डिमांड बढ़े। और कंप्लीट लॉकडाउन लगाइए कुछ दिन का, देखिए पूरा हर जगह पर हॉस्पिटल का व्यवस्था कीजिए, बेड का व्यवस्था कीजिए, वेंटिलेटर लगाइए, आओ ये सब लंद फंद व्यवस्था करके फिर उसके बाद फिर चरण सा खोल दीजिए। और उसके बाद कहिए कि सब अपना अपना सावधानी से काम करो जी, ठीक है। और उसके बाद व्यवस्था रहे करेगा, बीमार उमार पड़ेगा जाएगा फिर, ये सब करना पड़ेगा, कैश ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है, ठीक है। बाकी तो बाकी तो आपके स्क्रीन पर देखिए रहे हैं आप कि एडिटोरियल बैच वाला का नोटिस लगल है, जाइए डाउनलोड कीजिए My Exam Study app को गूगल प्ले स्टोर से। देखिए रहे हैं ना कि लेफ्ट साइड में तनिको बॉक्सवा में दे ले हैं कि क्या इसका आइकॉन है, क्या है, कुछ है। और इसी में डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे रहे हैं ना इसका, वहाँ से जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, ठीक है। जो कोर्स चल रहा है ना इस ऐप पर एडिटोरियल का, उसमें दो गो एडिटोरियल का कंप्लीट एनालिसिस मिलेगा, और एक एडिटोरियल पे बेस्ट सेट मिलेगा इंग्लिश का, उस सेट का वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है। अब बाकी ये अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, यही सब कीजिए। आपको करे को है कुछ इसमें, और इसमें आप कुछ ही कीजिएगा, आप इतना कर दीजिए। बाकी मिलते हैं अगला वीडियो में, धन्यवाद।